गोभी की फरे हर किसी को पसंद है चाहे बच्छी हो या बड़े तो आज हम बनाएंगे गोभी के फरे तो इसके लिए हमने गोभी छोटा छोटा काट लिया है और हमने यहाँ पर मटर ली है 500 ग्राम मटर है हमारे पास जादा मटर नहीं थी तो हम थोड़ी मटर लिये हैं और यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा लहसुन लिया था, उसकी मैंने छोटे छोटी से टुकडे बना लिये हैं, छील लिये हैं, और हरी मिर्च मैंने लिये हैं, 8 से 10 हरी मिर्च मैंने यहाँ पर ले लिये हैं, और अब हम गैस को अन करेंगे, कढाई रखेंगे, कढाई में हम ड कि बाद हम इस दूकल नवा दालएंगे लाल मिर्चि आप माऴियों को मैं इसे में में हमारे जाएंगे तब यह हम अजaż से करेंगे लं ऐसलएं चानल डेंगे लाल मिर्च पावडर डालेंगे लाल मिर्च ही जादल ली यह निल सकते हों गारं काटके रखी हैं गोभी और मटर इसी में डाल कर हम इन सब्जी को भी पका लेना है सब्जी हमें पूरी तरह से पकानी है इसमें नमक हम एड़ कर देंगे और नमक एड़ करने के बाद हम इस सब्जी को ढख कर पकाएंगे दोस्तों ये सब्जी हमारी पकने में 6-7 मिनट लग और इसके बाद हम इसमें टमाटर एट कर देंगे टमाटर डालने के बाद हम इस सबजी को दो-तिर मिनट और पकाएंगे बहुत जादा नहीं पकाना है क्योंकि हमारी सबजी पक चुकी है थोड़ा सा भी टमाटर हम गलाएंगे बस इतनी देर हमको पकाना है तो दो मिनट के सब्सक्राइब को सब्सक्राइब डाला है सब्सक्राइब करें, एपको नई है। गीला हम बिल्कुल भी नहीं करेंगे पानी हम बिल्कुल भी नहीं डालेंगे और ठंडा होने के लिए इस स्टेफिंग को हम रख देंगे तो स्टेफिंग हमारी तयार है हमने आटा गूत के रख लिया है आधा गंटा पहले हमने गेहुं का आटा गूत के रख लिया था और अब हम फरे बनाएंगे तो फरे बनाने के लिए हमें एक बड़ी सी लोई बनानी है और हम एक बड़ी सी रोटी भी बेलेंगे तो इस तरह से आप ज्यादा आठा ले लिजिए और सुखा आठा लगा करके इस रोटी को आप बड़ा करिए और उसके बाद इसको पूरा बेल क कि हमने इसको बड़ा कर लिया है और एक ग्लास की मदद से हम इसके गोल-गोल पीस बनाएंगे अगर आप चाहें तो ग्लास से ना काट करके ऐसे ही बेलन की मदद से भी आप रोटी बना करके तयार कर सकती हैं तो यहां पर अभी हम ग्लास से काट के बनाएंगे अभी हम आप आपको आगे दिखाएंगे किस तरह से आप केवल रुबेलन्द की मदद से बिना ग्लास से आप किस तरह से रोटी बनाएंगे हम वो भी आपको बताएंगे तो आप लोग देख सकते हैं ये हमारी छोटी सी गोल रोटी बन कर तयार है एस्टिफिंग को आप भीच में रख द पनीस अत्यरी जरूर अच्छे से दबा देजे नहीं तो ये करते समय महिसśmy जब हम इसको पकआएंगे तो ये फट सकते हैं तो इसलिए ये 2020 कीनारी दबानी है किनारी में आपको पानी वगरा लगाने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि यह हमारा गेहूँ काटा है और इससे बहुत अच्छे से यह दब जाता है और बिल्कुल खुलता भी नहीं है बस आपको थोड़ा अच्छे से दबा देना है इसको और इस तरह से आप तया सारे फरे बना लीजिए और ग्यहों की रोटी होती है उससे अगर आप बड़ा आकाट देना चाहें तो आप बड़ा भी बना सकते हैं यह फरे हमारे रहे बेखों छोटे छोटे से बनेंगे जब आप ग्राव से बनाएंगे तो यह बहुत छोटे बनेंगे और देखने में बहुत सुन्दर लगेंगे एक साइस के बनते हैं तो यह मैंने सारे फरे एक एक करके इसी तरह से बनाने हैं और आब हम आपको दिखा देते हैं कि छोटी लोई काट करके आप किस तरह से फरे बनाएंगी तो यह कोड़े वरे बना सकती है चोटे हएं घया Кण ड़ाई रखेंगे और कड़ाई गरबHH руки कर दोदे चाहें हम डाल देंगे जीरा यहां पर बहुत सारी चीज़े हमें नहीं डालनी हैं जीरा डालेंगे हल्दी पाउडर डालेंगे और हम डाल देंगे लाल मिर्ची थोड़ी सी गरम मसाला थोड़ा सा और एक चम्मच के करीब हम धनिया पाउडर डाल कर पकाने के बाद हम इसमें एक ग कम से कम पांच मिनट इसको आप पकने दीजिए धकन लगा कर उसके बाद पांच मिनट के बाद अप इस धकन को पलट दीजिए और फिर से पांच मिनट के लिए पकने दीजिए क्योंकि ये फरे हैं इनको पकने में थोड़ा सा टाइम भी लगता है तो ये अच्छे से पक जाएं इसलिए आप 5 से 10 मिनट का टाइम जरूर दें 5 मिनट इधर से पकाएं 5 मिनट उधर से पकाएं और 10 मिनट में आपके ये फरे बनकर रेडी हो जाएंगे तो आप देख सकते ही दोनों तरफ से हमारे ये फरे बनकर तयार हैं इन फरों को हम निकाल लेंगे एक एक करके सारे फरे निकाल देंगे पानी हम बिल्कुल भी रहें निकालेंगे सुखे सुखे फरे हमको निकालने हैं और इनको हम थोड़े देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे ये सारे फरे हमने बना लिये हैं और इनको अब हम ठंडा करेंगे 10-15 मिनट में ये हमारे फरे ठंडे हो जाएंगे और इनको अब हम फ्राइ करेंगे फ्राइ करने के लिए हमें लेनी होगी करी पत्ती थोड़ी सी हमने करी पत्ती ली है और यहां पर हमने थोड़ा सा सर्सों का दाना भी लिया है सर्सों का दाना आपके घर में होगा छोटी छोटी सी राई होती है अगर छोटी राई ना हो आपके पास तो बड़ी वाली भी ले सकते हैं तो यहां पर हम थोड़ी सी राई ले रहे हैं और करीपत्ति हमने ले लिए है अब हम कड़ाई में तेल डालेंगे सरसों के तेल से हम बना रहे हैं और सरसों का तेल हमने डाल दिया है दो चम्मस के करीब इसी में हम पहले राई डालेंगे जब राई हमारी तड़कने लगेग आप एक एक करके सारे फरे इसलीमें डाल करके उलट पलट करके फ्राइ लिए दोस्तो इस तरह से आप फ्राइ प्राइ राल करके com करके बेभी के अचरे क्रे लगते हैं वो ज़्यादा कड़वा नहीं खाते हैं, इसलिए मैंने यहां पर मसाले का में गएड मेट किये हैं, तो इस तरह से आप मसाले और भी एड आट कर सकती हैं इसमें चाट मसाला भी डाल सकती हैं ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत भुत धन्यवाद।